जय हो karoli_sarkar की, जय हो कामाख्या माता की, जय हो शिव शक्ति दरबार की। बोलो राधा रमण हरि बोल। आप सभी को मेरी तरफ से जय बाबा की। मेरा नाम हर्षिता गोला है और आज मैं आपको बताऊंगी कि अपने घर में किस तरह की murtiyan रखनी है और अगर आप दरबार से जुड़ चुके हैं तो आपकी जो घर में murtiyan हैं कौन सी हटानी है, कौन सी रखनी है और मूर्तियों के साथ क्या करना है पहले, तब उनको अपने मंदिर में दोबारा से सजाना है। अ, पहली चीज़, ये चीज़ हर किसी के घर में अप्लाई होनी चाहिए। क्यों, अ, क्या है वो जो दरबार से जुड़े हैं नहीं जुड़े हैं, लेकिन ये चीज़ सभी के यहाँ अप्लाई होनी चाहिए। क्या कि छः इंच से बड़ी murtiyan अपने घर में ना रखें। छः इंच से बड़ी murtiyan अगर आप घर में रखते हैं तो उसमें संभावना बनती है कि उसमें प्रेत विराजमान होते हैं, ठीक है। और आपको अगर रखनी है घर में तो छः इंच से छोटी या छः इंच बराबर की मूर्ति ही रखें, ठीक है। दूसरी चीज़, यदि आप दरबार से जुड़ चुके हैं, ठीक है, तो यदि आप दरबार से जुड़ चुके हैं तो दरबार के जो आपने हवन किए हैं तो हवन की जो आपके पास भस्म होगी, अगर आपके पास वो भी ना हो तो आप दरबार से भस्म लाएं, उस एक बर्तन लें, उसमें पानी मिलाएं, साफ मतलब पानी डालें साफ और उसमें वो भस्म मिलाएं, ठीक है। और आपके घर की जितनी भी छः इंच से छोटी murtiyan हैं वो उस पानी में डिप करके, मतलब सात बार उनको गोता लगवा के और उनको अच्छे से पोंछ पाछ के अपने मंदिर में सजा देनी है। उनकी तब आराम से पूजा पाठ करनी है, जो भी पूजा पाठ करनी है, ठीक है। दरबार से यदि आप जुड़ चुके हैं और अगर आपने ये काम अभी तक भी नहीं किया है दरबार से जुड़ने के बाद, तो ये काम ज़रूर करें। और आपके घर में जितनी भी छः इंच से बड़ी murtiyan हैं उनको तुरंत से आप, अ, गंगा जी में या जो भी बहता जल हो वहाँ पर विसर्जित कर दें। ये नहीं कि आपने, मैंने बहुत से लोगों को देखा है कि वो पी-, पीपल के पेड़ होते हैं उनके नीचे ले जाके रख देते हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ रख देते हैं, तो चौराहों पर रख देते हैं। ये काम आपको नहीं करना है, क्योंकि जो छः इंच से बड़ी murtiyan हैं, ठीक है, या जो भी जिससे भी उनसे आपकी स्मृतियाँ जुड़ी हुई हैं, ठीक है, स्मृतियाँ जुड़ी हुई हैं ना, तो वो स्मृतियाँ कैसे हटें? वो स्मृतियाँ हटेंगी जब आप उन्हें बहते जल में प्रवाहित कर देंगे, तभी उनसे आपका मन का तार टूटेगा। अगर आपने वो मूर्तियाँ इधर उधर रख दी हैं तो वो चीज़ एकदम गलत है। अगर आपको उन्हें घर से हटाना ही, अगर क्या यार छः इंच से बड़ी मूर्तियों को आपको हटाना ही चाहिए, ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में सुख शांति बनी रहे तो, क्योंकि, आ, हमें लगता है कि ये जस्ट murtiyan हैं, बट नहीं, वो मूर्तियों के रूप में छः इंच से बड़ी मूर्तियों के रूप में नेगेटिव एनर्जी वहाँ पर विराजमान रहती है। तो आप उन मूर्तियों को जल में ही विसर्जित करें, वो सबसे बेस्ट है मन से तार हटाने के लिए, वहाँ से उन स्मृतियों से कनेक्ट छोड़ने के लिए, ठीक। तो आज के लिए इतनी कि आगे उसमें और भी ज़्यादा बताऊंगी जो कि अप्लाई करें और अप्लाई करनी चाहिए, जो कि आसपास नेगेटिव एनर्जी है और अनुभव भी बता रही हूँ और जो मेरे से जुड़े लोग हैं उनके भी अनुभव बताती रहती हूँ। सो ठीक है, आज के लिए इतना ही, बाकी मिलते हैं नई वीडियो में। तो जय बाबा की आप सभी को, जय हो karoli_sarkar की, जय हो कामाख्या माता की, जय हो शिव शक्ति दरबार की। बोलो राधा रमण हरि बोल।